Hello students, welcome to the channel. तो चैप्टर हमारा चल रहा था financial management और आज हम करने जा रहे हैं इसका last topic, that is fixed capital and working capital. तो fixed capital क्या है, working capital क्या है? एक्चुअली हमने जब डिसीजंस पढ़े थे तो डिफरेंट डिसीजंस थे, उसमें से एक था इन्वेस्टमेंट डिसीजन। तो इन्वेस्टमेंट डिसीजन में हमने क्या पढ़ा था कि जब आप फंड अरेंज करके लाए हो, उस फंड को आप कहाँ यूटिलाइज़ करोगे, आप fixed capital में इन्वेस्ट करोगे या आप working capital में इन्वेस्ट करोगे। Fixed capital में इन्वेस्ट करने का क्या मतलब हो गया? हैवी हैवी मशीनरी, प्लांट्स खरीदना, लैंड खरीदना, बिल्डिंग खरीदना, यानी कि अच्छा खासा बड़ा कैपिटल इन्वेस्टमेंट करना। और working capital में इन्वेस्ट करने का क्या मतलब हो गया कि भाई जब आप डे टू डे अपनी लाइबिलिटीज़ को मीट आउट करने के लिए, डे टू डे एक्सपेंसेस के लिए जो आपके ख़र्चे होते हैं रोज़ाना के, उनको मीट आउट करने के लिए जो आप एक्सपेंस करते हो, वो फिर अगर आप उसमें इन्वेस्ट करते हो तो फिर आपका वो working capital में इन्वेस्टमेंट कहलाता है। ठीक है, तो चलिए fixed capital से शुरू करते हैं। It involves allocation of firm's capital to long term assets और प्रोजेक्ट्स। आप working capital, fixed capital में क्या करते हो, आप बड़े बड़े एसेट्स में इन्वेस्ट करते हो, जैसे आपका लैंड, बिल्डिंग हो गया, या फिक्स्ड एसेट्स में आप इन्वेस्ट करते हो। ठीक है, then it is related to investment decision and known as capital budgeting. Of course ये इन्वेस्टमेंट डिसीजन से रिलेटेड है, क्योंकि इन्वेस्टमेंट डिसीजन में ही आप डिसाइड करते हो कि आपको fixed capital में इन्वेस्ट करना है या फिर आपको working capital में इन्वेस्ट करना है। तो और अगर आप fixed capital में इन्वेस्ट करते हो तो उससे रिलेटेड डिसीजन को हम कैपिटल बजटिंग कहते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर हम कुछ फैक्टर्स अफेक्टिंग पढ़ेंगे, यानी कि क्या ऐसे फैक्टर्स हैं, कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से आपका डिसीजन इन्फ्लुएंस होता है कि आप fixed capital में इन्वेस्ट करो या आप working capital में इन्वेस्ट करो। तो fixed capital में इन्वेस्ट करो तो कितना करो, तो ये सारे ये कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जिससे आपके डिसीजंस इन्फ्लुएंस होते हैं। तो first is nature of business. Nature of business का क्या मतलब है कि आपका बिजनेस किस टाइप का है, आप मैन्युफैक्चरर हो या आप ट्रेडर हो। अगर आप मैन्युफैक्चरर हो यानी कि आप प्रोड्यूस कर रहे हो कुछ, आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो, तो अगर आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो इसका मतलब आपको हैवी प्लांट्स और हैवी मशीनरीज की ज़रूरत है आपको मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए, तो वहाँ पर आपको एसेट्स की ज़रूरत है, यानी कि आपको fixed capital की ज़रूरत है। अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो तो आपको इतने ज़्यादा फिक्स्ड एसेट्स की ज़रूरत नहीं है, तो इसका मतलब आपको इतना ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना पड़ेगा एज अ fixed capital. ठीक है, then scale of operation. तो अगर आपका स्केल ऑफ ऑपरेशन बहुत लार्ज है, आप बहुत लार्ज स्केल पे आप ऑपरेट करते हो तो आप ज़्यादा प्रोड्यूस करते होगे। अगर आप ज़्यादा प्रोड्यूस करते हो तो आपको ज़्यादा fixed capital चाहिए, आपको ज़्यादा प्लांट, ज़्यादा मशीनरी, ज़्यादा एसेट्स चाहिए। ठीक है, वहीं अगर आपका स्केल ऑफ ऑपरेशन छोटा है, कम है, तो फिर आपका थोड़े से fixed capital में भी काम चल सकता है।
Then technique of production. Technique of production तो भाई प्रोडक्शन की दो टेक्निक्स होती हैं, एक होती है कैपिटल इंटेंसिव और एक होती है लेबर इंटेंसिव। कैपिटल इंटेंसिव का मतलब होता है कि जब आप मशीन्स और प्लांट्स और आप टेक्नोलॉजी को यूज़ करके अगर आप कुछ प्रोडक्शन करते हो तो वो आपकी कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक कहलाती है। अगर आप वहीं लेबर को यूज़ करके लोगों के हाथों से कराते हो काम, तो फिर वो आपकी लेबर इंटेंसिव टेक्निक कराती है। तो आपकी ऑर्गेनाइजेशन की टेक्निक ऑफ प्रोडक्शन पे भी डिपेंड करता है आपको कितना fixed capital चाहिए। अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन की टेक्निक ऐसी है कि आप अगर ऑर्गेनाइजेशन की आपकी कैपिटल टेक्निक है, है ना, कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक, तो आपको ज़्यादा fixed capital में इन्वेस्ट करना पड़ेगा क्योंकि आपको ज़्यादा प्लांट मशीनरी वगैरह लानी पड़ेगी, ठीक है। और अगर आपकी लेबर इंटेंसिव टेक्निक है तो फिर आपको कम में भी काम चल जाएगा। Then technology upgradation, तो टेक्नोलॉजी अपग्रेड होती रहती है। अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन टेक्नोलॉजी को जल्दी जल्दी मतलब अडॉप्ट करती रहती है और अपग्रेड होती रहती है टेक्नोलॉजी में, तो फिर क्या होगा कि आपको जल्दी जल्दी अपनी मशीन्स को भी अपग्रेड करने की ज़रूरत होगी, आपको जल्दी जल्दी नई मशीन्स लाने की भी ज़रूरत होगी। तो क्या होगा तब उस टाइम पे आपको ज़्यादा fixed capital की ज़रूरत होगी। अगर आप इतना ज़्यादा टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन नहीं करते हैं तो फिर आपको इतनी ज़्यादा fixed capital की ज़रूरत भी नहीं है। Then growth prospects. Growth prospects का मतलब है कि नियर फ्यूचर में कोई कंपनी या कोई ऑर्गेनाइजेशन अगर अपने आप को एक्सपैंड करने का प्लान बना रही है, ठीक है, ग्रो करने का उसका प्लान है, तो क्या होगा कि अगर उसे ग्रो करना है एक ऑर्गेनाइजेशन को, अपनी एक्टिविटीज़ और अपनी ऑर्गेनाइजेशन को एक्सपैंड करना है, तो क्या करना पड़ेगा कि प्रोडक्शन कैपेसिटी इंक्रीज़ करनी पड़ेगी, ज़्यादा प्रोड्यूस करना पड़ेगा। तो प्रोडक्शन कैपेसिटी तो भाई लिमिटेड ही होती है, वो बढ़ाने के लिए आपको ज़्यादा मशीनरीज लानी पड़ेंगी, ज़्यादा एसेट लाने पड़ेंगे, यानी कि कुल मिला के आपको ज़्यादा fixed capital में इन्वेस्ट करना होगा, ठीक है। तो अगर आपके नियर फ्यूचर में ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स हैं तो फिर आपको ज़्यादा fixed capital की ज़रूरत होगी, वरना इतनी ज़्यादा नहीं होगी। Then diversification, तो डाइवर्सिफिकेशन का मतलब होता है अपनी एक्टिविटीज़ को डाइवर्सिफाई करना, यानी कि अगर आप आज एक काम कर रहे हो तो कल आप 10 काम करो, ठीक है। तो जैसे कि सपोज़ एक कंपनी है, वो सिर्फ शैम्पू बनाती है, अभी तक वो सिर्फ शैम्पू बनाती थी, लेकिन उसने अपनी एक्टिविटीज़ को डाइवर्सिफाई किया, सोचा मैं शैम्पू भी बनाऊंगी, मैं सोप भी बनाऊंगी और मैं हेयर ऑयल भी, और मैं कुछ कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स, लिपस्टिक, पाउडर, ये सब भी, है ना। तो क्या हुआ कि इसने अपनी एक्टिविटीज़ को डाइवर्सिफाई किया या नहीं किया। तो एक्टिविटीज़ को डाइवर्सिफाई करने के लिए अब भाई एक मशीन जो एक प्रोडक्ट बनाती थी वो सारे प्रोडक्ट्स तो नहीं बना पाएगी, तो इसका मतलब आपको और मशीन लानी पड़ेगी, आपको थोड़ी सी और टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट करना पड़ेगा। तो क्या होगा कि आपको जब ज़्यादा फिर उस केस में आपको ज़्यादा fixed capital में इन्वेस्ट करना पड़ेगा अगर आप डाइवर्सिफाई करना चाह रहे हो तो, ठीक है। Then availability of finance and leasing facility, इसका मतलब ये है कि अगर आपको कोई हैवी कैपिटल चाहिए, अगर आपको कोई हैवी एसेट चाहिए, जैसे कि आपको बिल्डिंग चाहिए या लैंड चाहिए, आप उसे खरीदना नहीं चाह रहे हो, ठीक है, तो आप चाहोगे कि भाई कहीं रेंट पे मिल जाए, है ना, कहीं लीज पे मिल जाए। तो अगर आप ऐसा चाहोगे कि भाई कहीं लीज पे या फिर कहीं रेंट पे मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन इन केस अगर अवेलेबल ही नहीं है, रेंट पे कोई चीज़ मिलना अवेलेबल ही नहीं है, कोई बिल्डिंग कोई लैंड, तो क्या होगा? तो आपको ज़बरदस्ती ख़रीदना ही पड़ेगा, वो आपकी मजबूरी बन जाएगी कि ख़रीदना है भाई, काम तो करना है ना, रेंट पे नहीं मिल रहा तो क्या करें, फिर ख़रीदना पड़ेगा। तो जब आपको ख़रीदना पड़ेगा तो इसका मतलब आपको fixed capital में और ज़्यादा इन्वेस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर इस चीज़ से भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है कि आपकी फाइनेंस और लीजिंग फैसिलिटी की अवेलेबिलिटी क्या है। अवेलेबल है तो आपको इतना ज़्यादा खर्च नहीं करना पड़ेगा, नहीं है तो फिर आपको करना पड़ेगा। Then joint venture. Joint venture का क्या मतलब है कि अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन में जॉइंट वेंचर है, अगर आप किसी और ऑर्गेनाइजेशन के साथ भी मिलकर काम करते हो एज अ जॉइंट वेंचर, ठीक है, एक तरीके से पार्टनरशिप टाइप होती है, तो इसका मतलब आपके एसेट वो यूज़ कर सकती है और उसके एसेट आप यूज़ कर सकते हो। तो जब दोनों के एसेट्स के बीच में शेयरिंग हो सकती है तो फिर अपने क्यों खरीदना, है ना। तो उस केस में आपको कम fixed capital की ज़रूरत होगी, क्योंकि आपको क्या करना है कि आप तो एसेट शेयर भी कर सकते हो, तो नए खरीदने की ज़रूरत नहीं है। तो जॉइंट वेंचर के केस में आपको कम fixed capital की ज़रूरत होती है। तो इसी के साथ भाई हमारा ये fixed capital ख़त्म होता है। चलिए working capital देख लेते हैं। तो working capital का मतलब होता है कि जब आप अपना इन्वेस्टमेंट करंट एसेट्स में करते हैं तो वो working capital कहलाता है। तो डेफिनेशन देखते हैं। Working capital refers to excess of current assets over current liabilities. क्या मतलब है करंट एसेट्स का और करंट लाइबिलिटी का? करंट एसेट्स का मतलब है कि ऐसे एसेट जो आप एक साल के अंदर अंदर with in a year liquidate हो जाएंगे। लिक्विडेशन का क्या मतलब है? लिक्विडेशन का मतलब है कि आप उसको कितनी जल्दी मनी फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है, किसी भी एसेट को। तो करंट एसेट कौन से हो गए? जो एक साल के अंदर अंदर लिक्विडेट हो जाएं। करंट लाइबिलिटी क्या होती है? जो आपको विद इन अ ईयर यानी कि एक साल के अंदर अंदर पे बैक करनी है। तो करंट एसेट और करंट लाइबिलिटी हम कह सकते हैं कि शॉर्ट टर्म एसेट्स और शॉर्ट टर्म लाइबिलिटी होती हैं, जो एक साल के अंदर अंदर एसेट्स को हमें लिक्विडेट करना होता है और लाइबिलिटीज़ को हमें पे बैक करना होता है। तो working capital क्या होता है? इन दोनों के बीच का डिफरेंस होता है। करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी के बीच का डिफरेंस को हम working capital कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक फॉर्मूला भी गिवन है, working capital is equal to CA minus CL, यानी कि current assets minus current liability, ठीक है। तो करंट working capital जो है वो दो टाइप्स का है, एक ग्रॉस working capital और एक net working capital. Gross working capital का मतलब है कि जब आप अपना इन्वेस्टमेंट सारा करंट एसेट्स में करते हो, करंट एसेट्स को एक्वायर करने के लिए जब आप अपना इन्वेस्टमेंट करते हो तो वो आपका ग्रॉस working capital कहलाता है। करंट एसेट्स का मतलब अभी समझाया है कि जो with in a year liquidate हो जाएं, ठीक है। और कुछ करंट एसेट्स यहाँ पे दिए हुए हैं जो ऑर्डर में दिए हुए हैं, असेंडिंग ऑर्डर में, इनकी लिक्विडिटी के हिसाब से कि कौन कितनी जल्दी लिक्विडेट हो जाता है, फिर उसके बाद में, फिर उसके बाद में, उसके बाद में, उसके बाद में, इस हिसाब से आपको कुछ करंट एसेट दिए हुए हैं ऑर्डर में लिक्विडेशन के। तो first is cash in hand, cash at bank. Cash already liquidated होता है, ऑलरेडी मनी फॉर्म में कन्वर्टेड होता है, तो आप उसको और कितना करेंगे, तो इसीलिए ये तो ऑलरेडी सबसे टॉप पर आता है लिक्विडेशन के मामले में। Then debtors, then marketable securities, finish goods, bills receivable, work in progress, raw material, prepaid expenses. तो ये कुछ ऐसे करंट एसेट्स हैं जो अपनी लिक्विडिटी के हिसाब से असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज्ड हैं, ठीक है। तो ग्रॉस working capital समझ आ गया, यानी कि आप अपना इन्वेस्टमेंट जब सारा करंट एसेट्स को एक्वायर करने के लिए करते हैं। नेट working capital का क्या मतलब है? नेट working capital का मतलब है कि जब आपके करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटीज में दोनों चीज़ों को आप देख रहे हैं, करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी के बीच का डिफरेंस, जब आपके करंट एसेट्स करंट लाइबिलिटी से ज़्यादा होते हैं तो उसका जो बीच का जो डिफरेंस बचता है वो आपका नेट working capital कहलाता है, ठीक है। तो इसमें एक और चीज़ है कि आपका जो नेट working capital है वो पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। ऑफ कोर्स यहाँ पर डिफरेंस की बात हो रही है, तो अगर भाई करंट एसेट करंट लाइबिलिटी से ज़्यादा हैं तो बिल्कुल ठीक है। जैसे अगर ये वाली सिचुएशन है कि करंट एसेट ज़्यादा है और करंट लाइबिलिटी कम है, तो current asset minus current liability एकदम working capital आ जाएगा, पॉजिटिव working capital. लेकिन अगर करंट लाइबिलिटी ज़्यादा है तो और करंट एसेट कम है तो ये जो डिफरेंस आएगा ये डिफरेंस नेगेटिव हो जाएगा। तो इस तरीके से working capital जो है वो पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। तो ये थे भाई ग्रॉस working capital और नेट working capital. अब देखते हैं ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं जो working capital के डिसीजन को इफेक्ट करते हैं कि working capital हमें कितना रखना है कितना नहीं रखना है, ठीक है। तो first is length of operating cycle. Operating cycle का क्या मतलब है? ऑपरेटिंग साइकिल होती है कि जब आप रॉ मटेरियल एक्वायर करते हो ना प्रोडक्शन के लिए, जब आप रॉ मटेरियल लेकर आते हो वहाँ से शुरू होती है आपकी ऑपरेटिंग साइकिल, और जब तक आप रॉ मटेरियल को फिनिश गुड में कन्वर्ट करके सेल करने के बाद आपको उससे पैसे वापस नहीं मिल जाते हैं, ठीक है, तो तब तक आपकी ऑपरेटिंग साइकिल चलती है। तो इतनी लंबी होती है ऑपरेटिंग साइकिल। तो अगर आपकी ऑपरेटिंग साइकिल ज़्यादा लंबी है, ज़्यादा टाइम लग रहा है, तो इसका मतलब आपको जल्दी जल्दी पैसा वापस नहीं मिल रहा है, तो इसके लिए आपको फिर ज़्यादा working capital की ज़रूरत होगी, आपको ज़्यादा working capital मेंटेन करके रखना पड़ेगा। लेकिन अगर आपकी ऑपरेटिंग साइकिल छोटी है, आपको जल्दी जल्दी पैसे वापस मिल जाते हैं, यानी कि कैश का इनफ्लो जल्दी हो जाता है, तो इसका मतलब आपको इतनी ज़्यादा working capital को पहले से मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं है। Then nature of business. तो नेचर ऑफ बिजनेस क्या है कि बिजनेस किस चीज़ में डील करता है, या तो ट्रेडिंग हो सकता है या मैन्युफैक्चरिंग हो सकता है। अगर ट्रेडिंग है तो आपको कंपैरेटिवली कम working capital की ज़रूरत है, अगर मैन्युफैक्चरिंग है तो आपको ज़्यादा working capital की ज़रूरत है। ट्रेडिंग में क्या है कि भाई ट्रेडिंग में भी आपके दो होते हैं, रिटेल और होलसेल। तो रिटेल में क्या है, रिटेल की जो ऑपरेटिंग साइकिल होती है वो और छोटी होती है, तो उसको कुछ ज़्यादा कुछ खास स्टॉक मेंटेन करके नहीं रखना होता, उसका सामान जैसे ही आता है जल्दी जल्दी बिक जाता है, तो इसलिए उसको ज़्यादा working capital की ज़रूरत नहीं है। होलसेल में क्या होता है, होलसेल में कंपैरेटिवली ज़्यादा working capital की ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि उसको स्टॉक मेंटेन करके रखना पड़ता है होलसेलर को, और होलसेलर में आपने पढ़ा होगा कि उसको होलसेलर को क्रेडिट पे भी बेचना पड़ता है, ठीक है। तो अगर कोई इंसान क्रेडिट पे कुछ बेच रहा है, यानी कि कैश का इनफ्लो इतनी जल्दी जल्दी नहीं हो रहा है, तो इससे ऑपरेटिंग साइकिल इंक्रीज़ हो गई। तो ऑपरेटिंग साइकिल अगर और लेंदी हो गई तो फिर आपको और ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी working capital की। और तो ये तो हो गया ट्रेडिंग का। मैन्युफैक्चरिंग में क्या है कि मैन्युफैक्चरिंग में तो आपका पूरा प्रोसेस ही होता है ऑपरेटिंग साइकिल का, रॉ मटेरियल को लेके आना, semi finish good, finish good, फिर बेचना, फिर उससे पैसे रिकवर करना, तो ये काफ़ी लंबा हो जाता है, तो इसलिए आपको ज़्यादा working capital की ज़रूरत होती है। Then scale of operation. Scale of operation यानी कि आप जो ऑपरेट कर रहे हो वो आप किस लेवल पे कर रहे हो, किस स्केल पे कर रहे हो। ज़्यादा आप मैन्युफैक्चर करते हो, यानी कि आपका स्केल ऑफ ऑपरेशन बहुत बड़ा है, तो इसका मतलब आपको ज़्यादा working capital की ज़रूरत है, और अगर कम है तो फिर आपको कम working capital की ज़रूरत है। Business cycle fluctuation, business की जो साइकिल होती है वो फ्लक्चुएट करती रहती है, यानी कि बिजनेस में पीरियड्स आते हैं, बूम पीरियड होता है, डिप्रेशन पीरियड होता है, ठीक है। तो बूम पीरियड अगर चल रहा है तो बूम पीरियड के टाइम पर सब लोग ज़्यादा डिमांड करते हैं, तो अगर ज़्यादा डिमांड करते हैं तो उससे क्या होता है कि ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं तो फिर भाई ज़्यादा आपको मैन्युफैक्चर करना पड़ेगा, ज़्यादा मैन्युफैक्चर करना पड़ेगा तो आपको फिर भाई ज़्यादा आपको working capital की ज़रूरत है, ठीक है। और अगर आपका रिसेशन पीरियड चल रहा है तो इतनी डिमांड नहीं होती है, लो डिमांड की वजह से आपको कम मैन्युफैक्चर करना होता है, कम मैन्युफैक्चरिंग की वजह से आपको कम working capital की ज़रूरत होती है। Then seasonal factor, तो सीजनल फैक्टर्स का मतलब है कि भाई कुछ बिजनेसेस ऐसे होते हैं जो पूरे साल चलते हैं, कुछ बिजनेस ऐसे होते हैं जो कुछ कुछ टाइम ही कुछ सीज़न में चलते हैं। जैसे कि सपोज़ भाई फायर क्रैकर्स हैं, तो फायर क्रैकर्स सिर्फ दिवाली के टाइम पे ही चलते हैं, कलर्स हैं, गुलाल हैं, तो वो सिर्फ होली के टाइम पे ही चलते हैं। तो ये हो गए ना सीजनल प्रोडक्ट्स हो गए ये कुछ। तो अगर कोई ऐसा बिजनेस है जिसका प्रोडक्ट जो है पूरे साल चल रहा है तो फिर उसको पूरे साल ही एक जैसा ही working capital रखना पड़ेगा। लेकिन अगर किसी के सीजनल प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि फायर क्रैकर्स हो गए और गुलाल हो गया, इस तरीके की चीज़ें हो गई, तो फिर क्या होगा कि जब वो सीज़न आएगा, जैसे अगर फायर क्रैकर्स के लिए जब दिवाली का सीज़न आएगा तो ज़्यादा डिमांड बढ़ेगी, और डिमांड बढ़ने के साथ साथ फिर उसको एक ऑर्गेनाइजेशन को अपनी सप्लाई बढ़ानी पड़ेगी, मैन्युफैक्चरिंग बढ़ानी पड़ेगी, उसके लिए ज़्यादा working capital की ज़रूरत है, ठीक है। तो अगर सीज़न में जब ऑफ सीज़न चल रहा होता है तो कम working capital की ज़रूरत होती है, और अगर ज़्यादा वो सीज़न चल रहा होता है उसी चीज़ का तो फिर ज़्यादा working capital की ज़रूरत होती है। Then technology and production cycle, तो टेक्नोलॉजी आप प्रोडक्शन के लिए क्या यूज़ कर रहे हैं, आप लेबर इंटेंसिव कर रहे हैं या कैपिटल इंटेंसिव कर रहे हैं। कैपिटल इंटेंसिव कर रहे हैं तो सब कुछ आपका मशीन से ही हो रहा है, आपने उसमें अच्छा खासा पहले से ही fixed capital इन्वेस्ट कर दिया है, तो आपको working capital इतना इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। लेबर इंटेंसिव में क्या है, लेबर इंटेंसिव में आप जो सारा काम कराते हैं वो आप कराते हैं लेबर से, ठीक है। तो लेबर को आपको रेगुलर वेज पे करना पड़ता है, डेली वेजर्स होते हैं आपके लेबर, तो तो इसीलिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए ज़्यादा स्टॉक मेंटेन करके रखना पड़ेगा आपके working capital का, ठीक है। उसके बाद है क्रेडिट अलाउड। तो अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन की ऐसी पॉलिसी है कि आप क्रेडिट पे अपने गुड्स बेचते हो, आप क्रेडिट अलाउ करते हो, तो इसका क्या मतलब हो जाता है कि आपकी जो ऑपरेटिंग साइकिल है वो लेंदी हो जाती है। आपको जो पैसे मिलेंगे वो थोड़े देर में मिलेंगे। आपने बेच दिया है सामान, लेकिन आपको जो पैसे मिलेंगे वो देर में मिलेंगे, तो आपकी ऑपरेटिंग साइकिल लेंदी हो गई। तो तब तक आपको working capital ज़्यादा मेंटेन करके रखना पड़ेगा अगर आपकी क्रेडिट अलाउंस की पॉलिसी है तो। फिर है क्रेडिट अवेल। ये तो था कि आपने जो क्रेडिट अलाउ किया, ये है कि आप जिससे सप्लाई ले रहे हैं, आप जिससे रॉ मटेरियल ले रहे हैं, वो आपको अगर क्रेडिट पे दे दे तो अगर वो आपको क्रेडिट पे दे देता है गुड्स, आपका जो सप्लायर है, तो फिर आपको उस हिसाब से फिर कम working capital की ज़रूरत होगी, क्योंकि आपको जल्दी जल्दी उसको पे नहीं करना पड़ेगा सप्लायर को। लेकिन अगर आपका सप्लायर आपको क्रेडिट पे नहीं देता है तो इसका मतलब आपको जल्दी जल्दी उसको पे करना पड़ेगा और इसके लिए आपको ज़्यादा working capital की ज़रूरत होगी। Then operating efficiency, अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन की ऑपरेटिंग एफिशिएंसी अच्छी है, इसका मतलब आप एफिशिएंटली काम करते हो, आप रिसोर्सेज का वेस्टेज नहीं करते हो, तो आप अगर रिसोर्सेज का वेस्टेज कम करते हो तो फिर आपको रिसोर्सेज की कम भी ज़रूरत होगी, आपको कम रिसोर्सेज की ज़रूरत होगी, तो यानी कि आपको कम working capital की ज़रूरत होगी। Then availability of raw material, अगर आपको रॉ मटेरियल जल्दी जल्दी अवेलेबल हो जाता है, ठीक है, आपने जब सोचा कि अच्छा मुझे अब मैन्युफैक्चर करना है, अब मैं सामान ले आता हूँ, अब बना लेता हूँ, तो अगर आपको इस तरीके से अवेलेबल हो जाता है रॉ मटेरियल तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको जब ज़रूरत होगी तब आप लेकर आइए, तो आपको उस हिसाब से फिर कम working capital की ज़रूरत है। लेकिन आपको अगर रॉ मटेरियल इतनी आसानी से अवेलेबल नहीं होता है तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले से बहुत सारा ख़रीद के रखना पड़ेगा, स्टॉक मेंटेन करना पड़ेगा उसका, तो उसके लिए आपको फिर ज़्यादा working capital की ज़रूरत है। Then level of competition, तो अगर लेवल ऑफ कंपटीशन आपका हाई है, ज़्यादा कंपटीशन है, तो ज़्यादा कंपटीशन है तो आपको अपने तरफ कस्टमर्स अट्रैक्ट करने के लिए क्रेडिट पॉलिसी अपनानी पड़ेगी, ठीक है। जो आपका कॉम्पिटिटर नहीं अपनाता होगा तो आपको वो चीज़ें करनी पड़ेंगी, जैसे क्रेडिट पॉलिसी अपनानी पड़ेगी। क्रेडिट पॉलिसी अपनाने की वजह से आपकी ऑपरेटिंग साइकिल लंबी हो जाएगी, ऑपरेटिंग साइकिल लंबी हो जाएगी तो फिर क्या करना पड़ेगा आपको, फिर आपका working capital भी ज़्यादा हो जाएगा। और अगर आपका भाई ये तो हो गई क्रेडिट पॉलिसी, और हो गया कि आपको जल्दी जल्दी सप्लाई देनी पड़ेगी, रेगुलर सप्लाई रखनी पड़ेगी गुड्स की, तो रेगुलर सप्लाई के लिए भी आपको working capital की ज़्यादा ज़रूरत है। Then inflation, inflation से का मतलब क्या है, महंगाई। तो अगर आपके रॉ मटेरियल महंगे हो जाते हैं, ठीक है, तो आप वो आपकी कॉस्ट इंक्रीज़ हो गई, आपका रॉ मटेरियल महंगा हो गया, तो आपको रॉ मटेरियल लेके आने के लिए ज़्यादा working capital की ज़रूरत है। लेकिन ये प्रॉब्लम सॉल्व ऐसे हो सकती है कि आप अगर एबल हो, आप अगर अपना कॉस्ट आपकी जो इंक्रीज़ हो गई है, आपके रॉ मटेरियल के जो प्राइसेस इंक्रीज़ हो गए हैं, उसके साथ साथ अगर आप अपने आउटपुट के भी प्राइसेस इंक्रीज़ कर दो, आप जो प्रोडक्ट दे रहे हो, जो आप प्रोडक्ट पब्लिक को ऑफर कर रहे हो, उसके भी अगर आप प्राइसेस इंक्रीज़ कर दो, तो फिर उस तरीके से फिर ये आपकी सिचुएशन जो है एक तरीके से आप टैकल कर सकते हो कि आपके ये ज़्यादा मतलब इसके प्राइसेस इंक्रीज़ हुए तो आपने अपने प्रोडक्ट के भी प्राइस इंक्रीज़ कर दिए तो चल जाएगा, ठीक है। Then growth prospects, growth prospects का मतलब क्या है कि अगर आपके नियर फ्यूचर में ग्रोथ या फिर अपनी बिजनेस को एक्सपैंड करने के प्लान है तो फिर क्या होगा कि आप मतलब ज़्यादा आपको प्रोडक्शन करना पड़ेगा, आपको अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी को इंक्रीज़ करना पड़ेगा। प्रोडक्शन कैपेसिटी को इंक्रीज़ करना पड़ेगा तो आपको ज़्यादा working capital की ज़रूरत है। तो अगर आपके नियर फ्यूचर में ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट्स हैं तो फिर आपको ज़्यादा working capital की ज़रूरत है, नहीं है तो फिर कम की ज़रूरत है। तो ये थे भाई फैक्टर्स अफेक्टिंग, और इसके साथ हमारा ये चैप्टर ख़त्म होता है financial management. I hope आपको समझ आया होगा। हम आपको ऑनलाइन ये जो रिकॉर्डेड फॉर्म में लेक्चर्स हैं ये तो प्रोवाइड कर ही रहे हैं, लेकिन अगर किसी को भी कोई इंटरेस्टेड हो ऑनलाइन लाइव क्लासेस लेने के लिए तो वो इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकता है, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको कांटेक्ट नंबर दे दिया जाएगा, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। तो I hope आपको समझ आया होगा। आप साथ के साथ इसके नोट्स बनाते चलिए, फ्रेंड्स को SHARE करना बिल्कुल ना भूलें, चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर दें। मिलते हैं आपसे अगले lecture में। Thanks for watching.